क्वेश्चन क्या है, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है CO2, chlorophyll, सूर्य का प्रकाश, इनमें सभी। तो आंसर क्या हो जाएगा? इनमें सभी। अब इनमें सभी क्यों हुआ? क्योंकि हम लोग जानते हैं स्वपोषी पोषण यानी ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन जो कि मेनली प्लांट में होता है, और इसमें प्लांट सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरोफिल के द्वारा और CO2 gas के द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? इनमें से सभी, ठीक है। <clears throat> आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में कोशिका को ऊर्जा मुद्रा के रूप में जाना जाता है, किसको ऊर्जा मुद्रा बोलते हैं? ऑप्शन है एडीपी, एटीपी, डीटीपी और पीटीपी। तो इसका आंसर हो जाएगा एटीपी। अब बोलिएगा सर क्या याद करना पड़ेगा? नहीं बच्चों, साइंस में कुछ भी याद नहीं करना होता है, साइंस में सिर्फ समझना होता है। आइए इसका कंसेप्ट हम आप लोग को समझा देते हैं कि इसका कंसेप्ट क्या है। अब हमारा आंसर क्या हो गया? एटीपी। अब एटीपी को हम लोग ऊर्जा मुद्रा बोलेंगे। ऊर्जा मुद्रा बोलेंगे यानी क्या बोलेंगे बच्चों? इंग्लिश में एनर्जी करेंसी। तो अब यहाँ क्वेश्चन रहेगा कि sir why do we call ATP as energy currency, अर्थात हम लोग एटीपी को एनर्जी करेंसी क्यों कहते हैं? तो आइए उसका कंसेप्ट हम लोग समझा देते हैं ताकि आपको कभी ये चीज़ रटना नहीं पड़े। एक बार कंसेप्ट समझ लीजिएगा ना तो ये आपको सदा सर्वदा के लिए याद हो जाएगा, ठीक है। आइए इसका कंसेप्ट क्या है। इसका कंसेप्ट है ना बच्चों कि ए, सबसे एटीपी वास्तव में क्या है। तो एटीपी वास्तव में <clears throat> एनर्जी करेंसी है जिसका फुल फॉर्म होता है adenosine triphosphate. Adenosine triphosphate full form भी याद रखिए, पूछा जाता है। क्या होगा बच्चों? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। अब चूंकि हम लोग इसको एनर्जी करेंसी क्यों कहते हैं, हम लोग इसको एनर्जी करेंसी इसलिए कहते हैं क्योंकि कभी भी बॉडी में एनर्जी का यूज रहेगा ना तो ये जो एडी एटीपी होता है ना, इसमें three high energy phosphate bond होते हैं, ये फॉस्फेट बॉन्ड टूट जाता है। ये किस चीज़ में टूट जाएगा बच्चों? एडीपी प्लस इनऑर्गेनिक फॉस्फेट में, ठीक है। तो अब ये क्या बची बन गया यहाँ पे, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट से अब ये हो गया डी से डाइफॉस्फेट, और यहाँ पे एक इनऑर्गेनिक फॉस्फेट निकला। और ये क्यों निकला? क्योंकि यहाँ पे एक बॉन्ड टूट गया, और इसी बॉन्ड के टूटने से क्या निकलता है? एनर्जी निकलता है, ठीक है। इसीलिए हम लोग को हम लोग एटीपी को क्या बोलते हैं? ऊर्जा मुद्रा या एनर्जी करेंसी के रूप में, क्योंकि इसमें हाई एनर्जी बॉन्ड होता है जिनके टूटने से हमको एनर्जी मिलती है, ठीक है। एटीपी जनरेट कहाँ होता है आप लोग को मालूम है, माइटोकॉन्ड्रिया में जनरेट होता है। इसीलिए हम लोग माइटोकॉन्ड्रिया को क्या बोलते हैं? बोलिए, माइटोकॉन्ड्रिया को ऊर्जा गृह बोलते हैं, ठीक है ना बच्चों। आइए अब अगला प्रश्न है, जीवाश्म ईंधन की ऊर्जा का वास्तविक स्रोत क्या है?
अगला हम लोग नेक्स्ट।
सूर्य, चंद्रमा, नाभिकीय संलयन, इनमें से कोई नहीं। तो आंसर हो जाएगा सूर्य। अब आपका क्वेश्चन आ जाएगा सर कैसे हमको समझा दीजिए, तो आइए इसका कंसेप्ट देख लेते हैं। बहुत ही सुंदर इसमें कंसेप्ट इन्वॉल्व है। जीवाश्म ईंधन का मतलब क्या हुआ? जीवाश्म ईंधन मतलब वैसा ईंधन जो किसी न किसी जीव से ही हमको मिलेगा, ठीक है बच्चों। और जीवों में ऊर्जा कहाँ से आती है? चलिए हम लोग बात करते हैं अगर लकड़ी का, तो लकड़ी मतलब क्या हुआ? प्लांट। तो प्लांट में ऊर्जा कहाँ से आएगा? तो प्लांट वास्तव क्या करता है कि सोलर एनर्जी, जो सौर ऊर्जा है, उसी को तो केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है ना, यानी उसके पास ऊर्जा कहाँ से आया? सूर्य से आ गया। उसके बाद हम लोग अपने भोजन के लिए प्लांट पे डिपेंड है, ठीक है। तो हम लोग भी अल्टीमेटली जो एनर्जी जो ले रहे हैं <clears throat> एनर्जी ले रहे हैं वो कहाँ से ले रहे हैं? सूर्य से ही ना ले रहे हैं, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा सूर्य।
आइए। ठीक है बच्चों।
अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन है, हृदय से रक्त को संपूर्ण शरीर में पंप किया जाता है। ठीक है, हृदय से रिलेटेड क्वेश्चन है। पूरे बॉडी में जो हृदय को पंप, ऐसे रक्त को पंप किया जाता है वो कैसे किया जाता है? तो आइए इसका कंसेप्ट समझ लेते हैं। वास्तव में हार्ट क्या है? हम लोग के बॉडी में जो हार्ट ऑर्गन है इसका मेन काम क्या है? इसका मेन एक ही काम है बच्चों, पंपिंग करना। किस चीज़ को पंप करना? ब्लड को पंप करना। It is known as pumping station of the body. ठीक है ना बच्चों। अब पूछ रहा है कि किसके द्वारा पंप किया जाता है? फेफड़ों द्वारा, निलय द्वारा, अलिंद द्वारा, इनमें से सभी। तो पंपिंग करने का काम होता है निलय द्वारा। निलय को हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं वेंट्रिकल्स। मालूम होना चाहिए बच्चों आप लोगों को, क्योंकि आगे जब पढ़ाई कीजिएगा ना तो जितनी भी अच्छे बुक हैं सब इंग्लिश में ही है, तो इंग्लिश में तो स्विच करना ही होगा। वेंट्रिकल्स। इसी तरह अलिंद है, अलिंद को इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं क्या? ऑरिकल। क्या बोलते हैं बच्चों? ऑरिकल। या फिर इसका एक और नाम है एट्रियम। क्या नाम है? एट्रियम, एट्रियम। ठीक है, दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हैं। क्लियर है बच्चों? अगर आप लोग हृदय से जुड़ा और भी बहुत अच्छा वीडियो देखना चाहते हैं, मतलब और ज़्यादा अपने कंसेप्ट को बढ़ाना चाहते हैं, तो आई बटन पर क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा वीडियो है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम लोग देख लेते हैं। हमारा अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है, रक्त कौन से अवयव घायल स्थान से रक्त स्राव के मार्ग को रक्त का थक्का बनाकर अवरुद्ध करते हैं? यानी ये बात कर रहा है ब्लड क्लोटिंग। ब्लड क्लोटिंग में कौन सा हेल्प करता है? ऑप्शन है RBC, option B WBC, option C platelets, option D लसिका। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Platelets. Platelets helps in blood clotting. और यहाँ एक बात और बता दूंगा कि ब्लड क्लोटिंग के लिए जो विटामिन की जरूरत होती है वो कौन सा विटामिन होता है बच्चों? के, विटामिन के। ठीक है, आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होता है द्विखंडन। द्विखंडन को इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं बच्चों बाइनरी फिजन। बाइनरी फिजन। यहाँ एक बहुत अच्छा कंसेप्ट बताएंगे जो आप लोग को सुनने में काफ़ी अच्छा लगेगा और मज़ा भी आएगा। ठीक है, पूछ रहा है बाइनरी फिजन क्या होता है? अमीबा, पैरामीशियम में, लिस्मेनिया में, इनमें सभी। तो बाइनरी फिजन होता है अमीबा में। ठीक है बच्चों, क्या आप लोग को मालूम है अमीबा को हम लोग अमर जीव बोलते हैं? बायोलॉजिकली यानी जीव विज्ञान में हम लोग अमीबा को क्या बोलते हैं? अमर जीव, यानी क्या? इमोर्टल, यानी इमोर्टल यानी अमर है, ये कभी मरेगा नहीं। तब बोलिएगा सर ये कैसे हो जाएगा, ये कभी मरेगा नहीं, अगर हम लोग इसको आग में डाल दे तो? ऑफ कोर्स बाबू आग में डालेंगे तो ये मरेगा ही मरेगा, लेकिन तो फिर अमर कैसे बोला गया? अमर इसलिए बोला गया क्योंकि इसका नेचुरल डेथ नहीं होता। जब भी इसका नेचुरल डेथ होने वाला रहता है ना, ये अपने आप को दो पार्ट में बाइफर्केट करके दो नया अमीबा बन जाता है। ठीक है बच्चों, इसीलिए अमीबा को हम लोग बोलते हैं इमोर्टल ऑर्गेनिज्म। आइए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। एक रिएक्शन दिया गया है और पूछा गया है किस तरह का रिएक्शन है। अब जब हम इस रिएक्शन को ध्यान पे पूर्वक देखेंगे तो ये रिएक्शन सोडियम सल्फेट और बेरियम क्लोराइड के बीच में कराया जा रहा है, जिसके फलस्वरूप बेरियम सल्फेट बना है और सोडियम क्लोराइड बना है। अब ध्यानपूर्वक देखने में मालूम चला कि इस रिएक्शन में जो सोडियम है उसको रिप्लेस कर दिया है बेरियम, और साथ ही साथ जो हमारा सल ये है क्या क्लोरीन है उसको भी रिफ्रेश किया गया है। यानी अब ध्यान से देखो तो यहाँ पे क्या क्या हो रहा है, सोडियम हट के यहाँ पे क्या आ गया बेरियम, और यहाँ भी बेरियम हट के क्या आ गया सोडियम। यानी ये कैसा अभिक्रिया होगा जिसमें द्विविस्थापन हो रहा है, मतलब दो दो एलिमेंट का ही क्या हो रहा है, एक दूसरे को अलग कर रहे हैं, विस्थापित कर रहे हैं, अपना जगह चेंज कर रहे हैं दो एलिमेंट। यानी ये कैसा हो जाएगा रिएक्शन बाबू, द्विविस्थापन अभिक्रिया। इंग्लिश में इसको बोलेंगे तो आपका नाम काफ़ी क्लियर हो जाएगा, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। क्या हो जाएगा बच्चों, double displacement reaction. Double displacement क्यों बोले हैं, क्योंकि इसमें दो एलिमेंट का डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। किसका किसका हो रहा है, सोडियम का और बेरियम का। That's why it is known as double displacement reaction.